हिमाचल प्रदेश में चुनाव में एग्जिट पोल भी साफ नहीं कर पाया कि पहाड़ पर किसका राज होगा। News 24 Today's Chanakya के स्टेट एनालिसिस में भी पहाड़ में भंग विधानसभा यानी हंग असेंबली के आसार नजर आ रहे हैं। तो News 24 Today's Chanakya ने अपने स्टेट एनालिसिस में Congress और BJP को 33-33 सीटें दी है, एकदम बराबरी पर। ये देखिए, तो कांटे की टक्कर पहाड़ पे नजर आ रही है। BJP और Congress 33-33 सीट के साथ हंग असेंबली की ओर इशारा करते हुए। तो हिमाचल प्रदेश के एनालिसिस पर सीएम जयराम ठाकुर ने क्या कहा, आइए सुनाते हैं आपको।
देश की सियासत का केंद्र इन दिनों हिमाचल प्रदेश, पहाड़ी राज्य, सबकी निगाहें टिकी हुई है और इस वक्त हमारी मौजूदगी ओकवर में है। सीएम जयराम ठाकुर खुद हमारे साथ मौजूद है। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you, thank you.
Sir, हमारे सोर्सेज कहते हैं कि सिराज से तो आपका सिक्सर लगना तय है, लेकिन News 24 और टुडे चाणक्य के जो के जो एनालिसिस है उसके मुताबिक मुकाबला जो है एकदम नेक टू नेक है। इस कांटे भरे मुकाबले में कैसे रिवाज बदलेगी और परंपरा किस तरीके से टूटेगी?
देखिए, कई बार कांटे भरे मुकाबले में भी आनंद आता है और मैं समझता हूं कि इसमें कोई इस तरह की बात नहीं है। हिमाचल में पहले भी मुकाबले कांटे के होते रहे हैं, लेकिन अब की बार मेरा मानना है कि बहुत बराबर, जैसा जो आपके सर्वेक्षण में मैं देख रहा था, उसमें जो एग्जिट पोल का जो सर्वेक्षण जो आया है उसकी मैं वो फिगर देख रहा था, उसमें यही है कि थर्टी थ्री, थर्टी थ्री और टू ऐसा करके बताया।
जी जी जी।
मेरा मानना है कि हम उससे आगे बढ़ेंगे। हम आगे बढ़ेंगे, इसलिए बढ़ेंगे क्योंकि हिमाचल प्रदेश में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई हैं जो लोगों के जहन में है और जिसके लिए लोगों ने वोट किया है। मोदी जी की के नेतृत्व, मोदी जी का हिमाचल के लिए सहयोग और हिमाचल प्रदेश सरकार के पाँच साल काम करने का जो यहाँ पर एक डेडिकेशन के साथ एक तरीका रहा, उन सारी बातों और अलग अलग योजनाओं के माध्यम से अलग अलग वर्ग को बहुत बड़ी राहत, मदद और विकास के जो डेवलपमेंट के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको हमने पूरा किया है। तो ऐसे में मेरा ये मानना है कि हम स्पष्ट बहुमत लेंगे, मजबूत सरकार बनाएंगे हिमाचल प्रदेश में और मुझे कोई इसमें कोई आशंका नहीं लगती है।
ठीक है, तो पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट है। लेकिन सर, बागियों को कैसे मनाएंगे? 21 बागी है चुनावी मैदान में और कहीं ना कहीं वो इस बार ऐसा लगता है कि वो एक निर्णायक भूमिका निभा सकते हैं।
देखिए, बागियों की भूमिका उनको मनाने की दृष्टि से तो मुझे लगता है कि वो दौर निकल चुका है, चुनाव हो चुके हैं, अब तो वोटों की गिनती होनी है। लेकिन फिर भी उसके बावजूद हिमाचल प्रदेश में फोकस होकर के देखा इस चीज़ को कि देश का हित कहाँ है, नरेंद्र मोदी जी को मजबूत करना है, डबल इंजन की सरकार के साथ हमको चलना है, प्रदेश के विकास के लिए हमको भाजपा के लिए वोट देना है और इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए लोग फिर अल्टीमेटली पोलिंग वाले दिन तक जो है एक फोकस पॉइंट पर कमल का फूल जहां है वहां पर उन्होंने मत अपना डाला है।
आ, लेकिन सर देखिए, इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का खुद फोन आया था, राष्ट्रीय अध्यक्ष को खुद इंटरफेयर करना पड़ा था और इसी के चलते इस बार जो है पहाड़ी राज्यों में, क्योंकि यहाँ की जनता जो एकदम क्लियर मैंडेट देती है, इस बार ऐसा लगता है कि जोड़ तोड़ की सियासत कहीं ना कहीं देखने को मिल सकती है।
देखिए, ऐसा तो हुआ है जहाँ जो कैंडिडेट खड़े हुए थे पार्टी के, संख्या हिमाचल के हिसाब से मैं मानता हूं कि वो ज़्यादा थी, इसमें दो राय नहीं है, लेकिन पार्टी के नेतृत्व ने प्रयास किया है, नहीं बैठे, लेकिन फिर उसके बाद पार्टी ने अपना काम किया है। मुझे लगता है कि ऐसी स्थिति नहीं आएगी बहुत ज़्यादा और भारतीय जनता पार्टी उसके बावजूद भी जो है वो जीत रही है और अच्छी तरह से जीत रही है।
कितनी सीटों पे सर?
मेरा मानना है कि हम आराम से कंफर्टेबल मजबूत सरकार हिमाचल प्रदेश में बनाएंगे।
अच्छा, आपको निर्दलीय का सहारा नहीं लेना पड़ेगा?
मुझे पूरा भरोसा है कि ऐसी स्थिति नहीं आएगी, लेकिन उसके बावजूद में राजनीति में जब परिणाम आते हैं उसके बाद परिस्थितियां क्या बनती हैं उन सारी चीज़ों को लेकर के उस वक्त निर्णय लेंगे, वो जो उस वक्त की स्थिति होगी उस तरह से विचार करेंगे।
अच्छा, अगर जनता फैसले, अगर सत्ता की चाबी अगर आपको नहीं सौंपती है तो जनता का जो आदेश होगा वो स्वीकार होगा?
निश्चित रूप से लोकतंत्र है, लोकतंत्र में हमने हम मैं पिछले 25 वर्षों से हिमाचल प्रदेश की विधानसभा में हूँ और सत्ता में भी रहा, विपक्ष में भी रहा, तो ऐसी चीज़ों को लेकर के जो जनता का आदेश होगा उसको कौन मना करे, लेकिन जनता का आदेश हमारे पक्ष में है, ये मैं कह रहा हूँ।
हाँ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। लेकिन लेकिन सर Congress कह रही है कि ओपीएस एक बड़ा मुद्दा रहा है, महंगाई, बेरोजगारी, यूथ परेशान है, तो ऐसे मुद्दों को देखते हुए Congress का कहना है कि वो कहीं ना कहीं जो है फैसले उनके पक्ष में है और वो भी कॉन्फिडेंट नजर आ रही है।
देखिए, Congress वालों को और कोई प्रदेश का कोई मुद्दा नहीं मिला, किसी मुद्दे पर चुनाव नहीं, ओपीएस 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 यही कहते रहे, लास्ट तक कहते रहे और उनको यही लगा जो कर्मचारियों का वोट जो है वो हिमाचल प्रदेश में इस मुद्दे पर हम अपनी ओर से आकर्षित करेंगे और मुझे पूरा भरोसा है कि कर्मचारियों ने सोच समझ करके मतदान किया होगा, देश के हित में क्या है, समाज के हित में क्या है। ठीक है, स्वाभाविक रूप से अपना आ, मांग करने का अधिकार कर्मचारियों को है, उसमें कोई आपत्ति भी नहीं हमको, और लेकिन उसके बावजूद अगर मतदान करने की बात आती है तो मतदान में ओपीएस मांगना एक विषय है, लेकिन ओपीएस के कहने, ओपीएस के मुद्दे पर ही वोट देना, मुझे लगता है कि इस तरह की स्थिति नहीं रही होगी।
अच्छा सर, आम आदमी पार्टी ने भी पहली बार अपनी किस्मत आजमाई है। उन्होंने जो स्टार्टिंग थी, की थी वो तो बड़ी शानदार थी, कांगड़ा और मंडी आपके कॉन्स्टिट्यूंसी भी गए थे, उसके बाद उनका कई एग्जिस्टेंस दिखाई नहीं दिया, फिर भी वो कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंट है कि नहीं उन्हें उन्हें भी कुछ सीटें मिलेंगी।
अठासठ में से सतासठ सीटों पर चुनाव लड़ा।
हम्म।
अठासठ सीट की जो एक कैंडिडेट थी उसने कहा कि मैं भाजपा की हूँ और मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहती, टिकट मुझे दे दिया है, नॉमिनेशन फाइल कर दिया और उसने लास्ट दिन जो है वो विड्रॉ करके जो है भारतीय जनता पार्टी की कैंपेन ज्वाइन की।
हम्म। हम्म।
और सतासठ सीटों पर जहां चुनाव लड़ा है आम आदमी पार्टी ने, सतासठ की सतासठ सीटों पर जमानत जब्त होगी। ये मैं आपको दूँ, केजरीवाल लिख करके देते हैं, मैं लिख करके नहीं दे रहा हूँ, मैं बोल करके उनको सुना रहा हूँ, वो मेरी बात को सुन ले कि अनावश्यक रूप से हिमाचल में हमने कहा था कि ये हिमाचल में रिवाज नहीं है तीसरी पार्टी का।
हम्म। यहाँ मामा भांजे का, मैंने आपका स्टेटमेंट सुना था कि यहाँ पर मामा भांजे का चलता है।
हम्म, हाँ, हाँ नहीं, हाँ बिल्कुल, ये सारी चीज़ को लेकर के हमने कहा था और आज भी हम उसी बात को लेकर के कह रहे हैं। तो मैंने एक बात और भी कही थी, मैंने कहा कि हिमाचल पहाड़ी राज्य है, यहाँ चढ़ते चढ़ते सांस फूल जाएगी आपकी, मेहरबानी करके मत करिए। तो वो सांस फूल गई, आए नहीं पूरी कैंपेन में, इलेक्शन में आए नहीं वो।
हाँ। हम्म, वाकई में सर, क्योंकि चढ़ाई क्योंकि वो सिर्फ मैदानी इलाके में थे, इस तरफ ओल्ड हिमाचल तो वो पहुंचे ही नहीं। आ, तो ये मान लिया जाए कि एक बार फिर से जयराम ठाकुर जी राज तिलक के लिए तैयार है, मतलब ये ऐतिहासिक होगा फैसला।
लेकिन देखो, मेरा इतना कहना है कि हम हिमाचल प्रदेश में पहले हमारा जीत का लक्ष्य है, उस लक्ष्य को हासिल कर लें, उसके बाद मेरा पार्टी का निर्णय जो होता है वो करेंगे।
ठीक है, तो जो पार्टी का निर्णय होगा वो शिरोधार्य होगा।
Thank you.
सीएम जयराम ठाकुर पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट है, लेकिन इंतजार है आठ तारीख का।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए न्यूज़ 24।